Hi guys, welcome back. तो आज हम समझेंगे, आप लोग जैसे बोलते होंगे इस डर से मैं आपके घर नहीं गया कि आप मुझसे लड़ेंगे, या आपने ऐसा भी होगा इस डर से से कि कोई उसे जान से न मार दे, वह वहाँ से भाग गया या यहाँ से भाग गया, या बोल दी जाए वह नौकरी खोने के डर से कुछ कहेगा नहीं। ठीक है, ऐसे जब सेंटेंस होते हैं तो वहाँ पे हम लोग एक बेसिक यूज़ का यूज़ करते हैं, जिसके माध्यम से हम लोग बहुत सारे सेंटेंस बोलते हैं, हम लोग को पता नहीं होता, इसलिए हम लोग ऐसे सेंटेंस नहीं बोल पाते। लेकिन हम लोग आज समझेंगे ऐसे सेंटेंस आसानी से बोलने के लिए इस कुछ हम कॉन्सेप्ट का यूज़ करेंगे, जिसका यूज़ हम देखेंगे, जिसके माध्यम से हम लोग बहुत सारे सेंटेंस बोल पाएंगे। तो हम समझेंगे आज for fear that या for fear of. तो हम देखा जाए तो for fear of, fear का मतलब आपको पता ही है, फियर का मतलब होता है डरना, ठीक है। और यहाँ पे ऑफ की जगह दैट भी लगा सकते हैं। किसको कैसे यूज करेंगे तो हम लोग समझेंगे इस वीडियो में, ठीक है। समझते हैं। सबसे पहला सेंटेंस लिखा है आपका, सबसे पहला सेंटेंस लिखा है he will not say anything for fear of losing his job. तो इसमें लिखा है कि for fear of यानी वह इस डर से कि कोई, वह नौकरी खोने के डर से कुछ कहेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे he will not say anything for fear of losing his job, वह नौकरी खोने के डर से कुछ कहेगा नहीं। तो यहाँ पे हमने जो यूज किया है for fear of का यूज, तो इसका एक बेसिक देखा जाए तो स्ट्रक्चर होता है, समझते हैं। तो अगर हम लोग बेसिक इसका यूज करना चाहें तो यहाँ पे सबसे पहला हो जाएगा आपका सब्जेक्ट, यहाँ पे आपका सेंटेंस हो सकता है, ठीक है। सेंटेंस के बाद में फिर आपका हो जाएगा for fear of प्लस फिर उसके बाद हो जाएगा आपका अदर वर्ड हो सकता है या वर्ब के साथ I N G भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अदर वर्ड देख लिया, ठीक है। अब हम समझते हैं दूसरा सेंटेंस लिखा है तो ये आपका सम, आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा, ये वाला पहले सेंटेंस, फिर इसके बाद for fear of, फिर उसके बाद जो भी आपका बचेगा उसमें हम लोग ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने देख लिया है, तो इसको हम लोग समझते हैं। पहला सेंटेंस आपका हो गया कि फॉर फियर आपका इसमें यूज किया गया है। तो यहाँ पे किया गया he will say, he will not say anything for fear of losing his job. तो यहाँ पे हमने for fear of का यूज किया है, इसलिए देखा जाए यहाँ पे इसका कॉन्सेप्ट ये लगेंगे। दूसरा लिखा है he run away from here, वह यहाँ से भाग गया, वह इस डर से यहाँ से भाग गया कि कोई उसे मार न दे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है for fear of, तो यहाँ पे भी यूज किया गया है गेटिंग किल्ड, कि कोई उसे मार ना दे, वह यहाँ से भाग गया, ठीक है। तो इसमें भी हमने डर के उस डर से वह यहाँ से भाग गया, तो यहाँ पे for fear of का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट देखा जाए थर्ड नंबर लिखा है she doesn't tell anything for fear of losing prestige. वह क्या लिखा है कि सम्मान खोने के डर से उसने या वह किसी को कुछ नहीं बताया, बताती, ठीक है, सम्मान खोने के डर से। तो यहाँ पे हमने यूज किया है she doesn't tell anything for fear of losing his prestige, ठीक है, तो सम्मान खोने के डर से वह किसी को कुछ भी नहीं बताती, ठीक है। तो यहाँ पे हमने for fear of का यूज किया गया है कि सम्मान खोने के डर से, तो यहाँ पे हमने for fear of का यूज किया है। फोर्थ नंबर लिखा है she I didn't go to his office for fear that he would quarrel with me. तो मैंने इस डर से, मैं इस डर से उसके ऑफिस नहीं गया। किस डर से नहीं गया? कि वह मेरे से लड़ाई करेगा, मेरे साथ लड़ाई करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है for fear that, तो यहाँ पे सिर्फ इतना ही अंतर है कि यहाँ पे हमने पहले जो यूज़ किया था for fear of और यहाँ पे फिर for fear of, इसके बाद हमने यूज़ किया है फॉर फियर दैट। तो यहाँ पे हमने यहीं पे जो सेंस हमारा निकलेगा कि किसी के डर से, यहाँ पे सेम है, बस अंतर इसमें इसका स्ट्रक्चर में इतना है कि यहाँ पे जब हम लोग फॉर फियर दैट का यूज करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा सेंटेंस, सेंटेंस के बाद में हो जाएगा प्लस हो जाएगा फॉर फियर दैट, प्लस हो जाएगा उसके बाद सेंटेंस, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो स्ट्रक्चर होगा फॉर फियर दैट का, तो सेंटेंस पहले आ जाएगा, उसके बाद फॉर फियर दैट आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा सेंटेंस। तो यहाँ पे हमने जो फोर्थ नंबर में यूज किया है इसका, तो फोर्थ नंबर में यूज करके आपको बताया गया है कि यहाँ पे जो यूज किया है पहले sentence I did go, I didn't go to his office, फिर ओके, फिर उसके बाद किया गया है फॉर फियर दैट, उसके बाद he would quarrel with me. तो ये दोनों सेंटेंस हो गए। इसके बाद में लिखा है, इसके बीच में देखा जाए तो लिखा गया है फॉर फियर दैट का यूज किया गया है। नेक्स्ट लिखा है फिफ्थ नंबर में, में he didn't propose her for fear that he would not accept his proposal. उसने इस डर से उसको प्रपोज नहीं किया है कि वह उसका प्रपोजल नहीं एक्सेप्ट करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा गया है, पहला सेंटेंस लिखा गया है, ठीक है, उसके बाद लिखा है फॉर फियर दैट, और उसके बाद लिखा है she would not accept his proposal. तो यहाँ पे यूज किया गया है, तो दोनों सेंटेंस हैं बीच में फॉर फियर दैट का यूज किया गया है। तो आप होप को समझ में आया होगा, ना समझ में आया होगा तो दोबारा आप लोग देख लीजिए इसको, तो आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। तो आई होप को समझ में आ गए होंगे। दो हमने यूज़ देखे हैं, सबसे पहला है आपका फॉर फियर दैट और फिर सॉरी for fear of, दूसरा लिखा है फॉर फियर दैट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you watching this video.